कोविड JN1 का वेरिएंट दुनिया भर में तेजी से फैल रहा है। इसके लिए पिछले अनुभव को देखते हुए समय रहते सतर्कता और सावधान रहना जरूरी है। राज्य के सभी मेडिकल कॉलेज एवं अस्पतालों को कोविड संबंधी व्यवस्था से सुसज्जित किया जाए। चिकित्सा शिक्षा मंत्री हसन मुशर्रफ ने कहा कि संभावित स्थिति से निपटने के लिए डॉक्टरों की एक टीम, दवाओं का पर्याप्त भंडार और कोविड परीक्षण किट उपलब्ध कराए जाएंगे।
चिकित्सा शिक्षा मंत्री मुशरीफ की अध्यक्षता में समीक्षा बैठक हुई। चिकित्सा शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव दिनेश वाघमारे, आयुक्त राजू निवतकर, संचालक डॉक्टर दिलीप म्हैसकर, संयुक्त निदेशक डॉक्टर विवेक पखमोड़े, सरकारी मेडिकल कॉलेज अस्पताल के संस्थापक इस अवसर पर रिमोट सिस्टम के माध्यम से राज गजभिये के साथ राज्य के सभी सरकारी मेडिकल कॉलेजों और अस्पतालों के प्राचार्य उपस्थित थे। मुशरीफ ने कहा कि हम सब मिलकर काम कर कोविड की लहर को रोकने में सफल हुए हैं। अब नए वेरिएंट JN1 पर भी सभी के सहयोग से काबू पाना है। केंद्र सरकार के जरिए भी इस संबंध में सावधानी बरतने के निर्देश आए हैं। JN1 वेरिएंट तेजी से बढ़ रहा है और पिछले सप्ताह 3.3% की घटना दर बढ़कर 27.1% हो गई है और दुनिया भर में इस वेरिएंट के मामले बढ़ रहे हैं। फ्रांस में 20.1%, अमेरिका में 14.2%, सिंगापुर में 12.4%, कनाडा में 6.8%, यूनाइटेड किंगडम में 5.8%, स्वीडन में 5% है। 19 दिसंबर 2023 तक देश में 2311 मरीज मिले हैं। केरल में 2041 मरीज है और 3 लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि गोवा में 15 मरीज सामने आए हैं। तमिलनाडु में 14 और महाराष्ट्र में 11 मरीज सामने आए हैं। लेकिन इस मौके पर उन्होंने नागरिकों से बिना डरे कोविड गाइडलाइन के साथ त्रिसूत्री का पालन करने की अपील की है। राज्य के सभी सरकारी मेडिकल कॉलेजों को कोविड परीक्षण सुविधा के लिए आरटीपीसीआर मशीनें अपडेट करनी चाहिए। उसके लिए कीटों की पर्याप्त आपूर्ति उपलब्ध कराई जाए। यदि मरीज का परीक्षण पॉजिटिव आता है तो संबंधित मरीज को उचित दवा उपलब्ध कराई जानी चाहिए। साथ ही मेडिकल कॉलेज में पीएसए ऑक्सीजन प्लांट को तत्काल चालू कराया जाए। इसके अलावा अतिरिक्त माध्यमिक प्रणाली के रूप में जंबो ऑक्सीजन सिलेंडर उपलब्ध कराया जाना चाहिए। मेडिकल अस्पताल में आने वाले सभी संदिग्ध मरीजों की जांच की जाए और जानकारी एकत्र की जाए। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, nagpur.